Well, hello and welcome. This is Tejas Raj Saxena and you're watching The Review Show. आज जिस कार के बारे में हम बात करने वाले हैं वो रहने वाली है the Tata Safari. Well Tata Safari के अगर फुल रिव्यू के बारे में बात की जाए एंड वॉक अराउंड के बारे में अगर बात की जाए एंड क्या क्या फीचर्स एंड वेरिएंट्स आपको देखने को मिलते हैं तो उसका एक सेपरेट वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे बना रखा है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी एंड ऊपर स्क्रीन पर आ रही लिंक पर भी आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। वेल, ये जो वीडियो रहने वाला है काफ़ी शॉर्ट एंड सिंपल स्वीट रहने वाला है। एक इन्फॉर्मेशन के बारे में ये टाटा सफारी से रिलेटेड रहने वाला है। वेल, रिसेंटली आप देखते हैं तो आपको टाटा सफारी का एक टाटा की तरफ से गोल्ड एडिशन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि अभी रिसेंटली आईपीएल के चलते दुबई में लॉन्च किया गया है। एंड जैसा कि आप देखते हैं पिक्चर्स में आप जैसा कि देख सकते हैं आपको यहाँ पे बहुत सारे चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। फीचर्स में भी इसमें चेंजेस किए गए हैं डेफिनेटली एंड थोड़े बहुत लुक्स में भी डेफिनेटली आपको चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। पिक्चर्स में जैसे कि आप देख सकते हैं ब्लैक एंड वाइट कलर में शायद से ये आपको प्रोवाइड की जाएगी। एंड इसमें आपको बाहर की तरफ आप देखते हैं तो जितने भी आपको सिल्वर और क्रोम के फिनिश के पार्ट्स देखने को मिलते थे वो अब आपको गोल्डन टच में यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ऊपर की तरफ आप देखते थे तो जो रूफ रेल में आपको सफारी का बैजिंग देखने को मिलती थी, अगेन क्रोम में देखने को मिलती थी, जैसे कि आप पिक्चर्स में देख सकते हैं। अब गोल्ड एडिशन में आपको एक स्पेशल एडिशन ये प्रोवाइड किया जाएगा, इसमें आपको गोल्ड के फिनिश में ये देखने को मिलने वाली है। आगे की तरफ आप देखते हैं तो छोटे मोटे थोड़े बहुत इंसर्ट्स आपको यहाँ पे हेडलाइट्स के पास एंड थोड़े बहुत ग्रिल्स के पास यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। Interior के बारे में अगर बात की जाए तो डेफिनेटली Interior में भी आपको सेम चेंजेस देखने को कैरी फॉरवर्ड देखने को मिलने वाले हैं। एसी वेंट्स के पास आपको गोल्डन टच यहाँ पे देखने को मिलने वाला है डेफिनेटली। डैशबोर्ड में अगर आप देखते हैं तो आपको नीचे की तरफ जो आपको सिल्वर कलर का टच देखने को मिलता था वो अब गोल्ड कर दिया गया है। And talking about the normal Safari तो उसमें आपको वुडन डार्क वुडन टच यहाँ डैशबोर्ड में फिनिश देखने को मिलता है सेंटर कंसोल में। एंड अगर सेंटर के पार्ट में अगर बात की जाए तो इसमें आपको थोड़ा सा white and black textured finish gold edition में आपको देखने को मिलने वाली है। एंड साथ ही के साथ कॉस्मेटिक चेंजेस तो करे ही गए हैं, बट काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं। पहले आपको वायरलेस एंड्रॉयड ऑटो देखने को यहाँ पे नहीं मिलता था, जो कि अब आपको डेफिनेटली फॉर श्योर देखने को मिलने वाला है। एंड और नीचे की तरफ आप देखते हैं तो आपको वायरलेस चार्जिंग, एक जो कंपटीशन में सबसे बड़ा ये मिस आपको यहाँ पे देखने को मिलता था, जो कि अल्कजार में प्रोवाइड किया जाता है, वो अब आपको सफारी में भी देखने को मिल जाएगा। एंड फ्रंट में जैसे कि आप देख सकते हैं तो आपको ग्रिल भी गोल्ड कलर में देखने को मिलने वाला है। Tata Safari Gold Edition सिर्फ आपको सिक्स सीटर के कॉन्फ़िगरेशन में देखने को मिलने वाली है।
एंड साथ ही के साथ आप देखते हैं तो आपको लेदर फिनिश सीट्स यहाँ पे देखने को मिलने वाली हैं। फुल्ली लेदरेट सीट्स आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जाएंगी वाइट कलर की, जैसा कि आपको करंट रनिंग मॉडल में देखने को मिलती हैं, सेम आपको उसी तरह की देखने को मिलने वाली है। एंड जैसा कि आप देख सकते हैं सीट्स पे आपको हैशटैग गोल्ड की यहाँ पे बैजिंग डेफिनेटली देखने को मिलने वाली है। एंड साथ ही के साथ आप देखते हैं तो वेंटिलेटेड सीट्स का भी ऑप्शन आपको इसमें प्रोवाइड किया जाएगा। फ्रंट सीट्स में डेफिनेटली अक्रॉस द रेंज आपको स्टैंडर्ड ये ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। एंड पीछे की तरफ आप देखते हैं तो आपको ऑप्शनल आप ऑप्ट कर सकते हैं अगर सेकंड रो के लिए आपको वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन ऑप्ट करना हो तो। एंड एयर प्योरीफायर के अगर बारे में बात की जाए तो वो भी अब आपको इसमें कंपटीशन में जैसे कि आप देखते हैं अल्कजार में आपको देखने को मिलता है and I guess X U V seven hundred में भी ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। सफारी में ये मिसिंग था तो अब सफारी में भी ये ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। एसी वेंट्स के अंदर आपको यहाँ पे एयर प्योरीफायर प्लेस किया हुआ देखने को मिल जाएगा। एंड कंपटीशन के अगर बारे में बात की जाए तो कंपटीशन के हिसाब से डेफिनेटली सफारी में पहले आपको थोड़े कम फीचर्स देखने को मिलते थे, which was kind of a miss from the Tata, लेकिन अब जैसे कि आप देख सकते हैं आपको काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। एंड बिगेस्ट कॉम्पिटिटर की अगर बारे में बात की जाए तो महिंद्रा XUV 700 जो कि कुछ ही टाइम में मार्केट में आपको देखने को मिलने वाली है, उसके कंपटीशन में आपको यहाँ पे सफारी में जैसे कुछ फीचर्स सफारी में आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे एंड कुछ फीचर्स XUV 700 में आपको देखने को मिल सकते हैं। एडास का जो ऑटोनॉमस ड्राइविंग का फीचर है वो आपको XUV 700 में देखने को मिलता है एंड सफारी में वो आपको प्रोवाइड नहीं किया गया है। सफारी में आपको वेंटिलेटेड सीट्स अब प्रोवाइड की जाती हैं एंड XUV 700 में आपको वो देखने को नहीं मिलती हैं। अल्कजार के बारे में बात की जाए तो अल्कजार में आपको वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन फ्रंट रो में देखने को मिल जाता है। So this was all about the video. I hope you enjoyed my video and my information was informative for you. So if you like my video, so do like, share and subscribe to my channel for more such crazy updates, and do follow me on Instagram as well. So chaliye, it's bye for now and hope to see you soon. Me signing off.